shivpuri में जुटा बाल्मीकि समाज निकाली रैली, आरक्षण कोटे से रह गया वंचित, कोटा निर्धारित कर लाभ दिलवाए जाने की मांग। shivpuri में आज प्रदेश सरकार सहित प्रदेशों के बाल्मीकि समाज से जुड़े नेताओं और संगठनों का जमावड़ा रहा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के पालन में आरक्षण से वंचित रह गए बाल्मीकि समाज को आरक्षण प्रदान करवाने के संबंध में एक रैली निकाली गई। बाद में राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन कलेक्टर को सौंपा गया। इससे पहले पुराने बस स्टैंड पर एक शोभा का आयोजन भी किया गया था। बाल्मीकि समाज अधिकारी कर्मचारी संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमल किशोर कोड़े ने कहा कि एक अगस्त 2024 को सुप्रीम कोर्ट द्वारा एससी एसटी वर्ग के आरक्षण को लेकर पारित किए गए निर्णय के अनुसार संपूर्ण भारत में आरक्षण में वर्गीकरण लागू किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय अनुसार वाल्मीकि और सफाई कर्मचारी जाति को आरक्षण से वंचित रह गई है। आरक्षण से वंचित बाल्मीकि समाज और उनकी उपजातियां और स्वच्छकार समाज से संबंधित विभिन्न राज्यों में उपनाम से जाने वाली सभी जातियों जो आरक्षण का लाभ नहीं मिल पा रहा है, उस सभी जातियों को एससी एसटी के आरक्षण कोटे में कोटा निर्धारित कर उसका लाभ बाल्मीकि समाज और अन्य आरक्षण से वंचित समाजों को दिलाया जाना चाहिए। आज इसी संदर्भ में shivpuri में भारी संख्या में बाल्मीकि समाज एकत्रित हुआ था। आज महामहिम राष्ट्रपति के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंप कर सुप्रीम कोर्ट के आदेश के पालन में आरक्षण से वंचित रह गए बाल्मीकि समाज को आरक्षण प्रदान करवाए जाने की मांग की गई है।